November का महीना आ चुका है दोस्तों, यानी कि फेस्टिव सीजन आ गया है। November के शुरुआत में हमारे दिवाली आ जाती है, यानी कि एक काफ़ी अच्छा मौका है मोबाइल फ़ोन की लॉन्चिंग का और परचेज करने का। तो जी हाँ, आज हम बात करने वाले हैं अपकमिंग मोबाइल Phones November के महीने में जो लॉन्च होने वाले हैं, लेकिन इनमें से कुछ फ़ोन्स हैं जो दिवाली के बाद भी लॉन्च होंगे। तो मैं आपको बता देता हूँ सारे फ़ोन्स के बारे में कि कौन-कौन से कब तक आ सकते हैं। तो हम शुरू करते हैं Video को। अगर आपको Video पसंद है तो लाइक कीजिएगा, चैनल के ऊपर नए सब्सक्राइब कीजिएगा और let's begin. दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Redmi की तरफ से कौन से स्मार्टफोन लॉन्च होंगे इस महीने। जी हाँ, Redmi Note 11 series, तो ये हमको लॉन्च होती हुई दिखने वाली है India के अंदर। चाइना के अंदर इनकी लॉन्चिंग हो चुकी है, यानी कि स्पेसिफिकेशन सबके सामने है, जहां पे आपको डायमेंसिटी 810 का चिपसेट से लेकर 920 तक के चिपसेट देखने को मिल जाते हैं। तीन वेरिएंट्स हैं, Note 11, Note 11 Pro और Note 11 Pro Plus। तो ये जो है दोस्तों हमको India के अंदर लॉन्च होते हुए दिख सकते हैं November के महीने के अंदर। और इनकी जो प्राइस है अगर वो वही आ जाए जो चाइना के अंदर रिलीज होने पे अप्रोक्सीमेटली रुपीज में आनी तेरह हजार चौदह हजार रुपये Redmi Note 11, तो बहुत जबरदस्त डील आप लोग के लिए हो सकती है। तो दोस्तों अब हमारे अगले जो स्मार्टफोन है आते हैं पोको की तरफ से, जहां पे पोको के M4 Pro 5G जो है वो हमको लॉन्च होता हुआ दिखने वाला है November के अंदर। डेट भी आ चुकी है November 9। जी आप लोग सोच रहे होंगे कि मैंने कल आपको ये भी बताया था कि Note 11 जो है वो Poco M4 Pro 5G हो सकता है, तो हो सकता है दोस्तों, लेकिन ऐसा कंफर्मेशन नहीं मिला है, तो देखते हैं क्या होता है। लेकिन Poco M4 Pro 5G launch होने वाला है India के अंदर, जहां पे हमको डायमेंसिटी 810 का चिपसेट देखने को मिल सकता है। और अगर ऐसा हुआ तो शायद तक प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है जो हमने कल कहा था। अब बात कर लेते हैं हम Xiaomi की तरफ से आने वाले स्मार्टफोन की। तो यहाँ पे दोस्तों Xiaomi 11T जो है वो हमको लॉन्च होता हुआ दिख सकता है India के अंदर November के महीने के अंदर, जहां पे दोस्तों आपको डायमेंसिटी 1200 का चिपसेट मिलता है, 108 मेगापिक्सल्स के कैमरा, काफी अच्छी खासी आपको एक स्पेक्स देखने को मिल जाती है यहाँ पे। ये जो फोन है दोस्तों अगर ये 35,000 के अराउंड लॉन्च हो जाता है तो एक बहुत अच्छी डील आप लोगों के लिए साबित हो सकती है। तो देखते हैं ये कितनी प्राइस में आता है। और ये बता दूं दोस्तों कि Xiaomi की तरफ से हमको एक और फोन देखने को मिल सकते हैं, जहाँ पे Xiaomi 11i और 11i अल्ट्रा चार्ज या फास्ट चार्ज ऐसा कुछ हमको देखने को मिल सकता है, हाइपर चार्ज ये भी हो सकता है दोस्तों। तो दोस्तों ये जो फोन है ये शायद तक हमें Redmi Note 11 Pro और Pro Plus जो है रीब्रांड होके हमको यहाँ India में या ग्लोबली इस नाम से देखने को मिल सकते हैं। तो अब बात कर लेते हैं Asus की तरफ से आने वाले स्मार्टफोन की, जिसका नाम है Asus 8Z। हाँ मैं जानता हूं पिछले दो महीने से ये फोन लॉन्च ही हो रहा है। वो क्या है ना, लॉन्च होते होते बीच में कोई इसको पकड़ के पीछे खींच लेता है।
लेकिन छोड़िए दोस्तों, अब Asus का मूड है या नहीं, लेकिन लगता तो ऐसा ही है कि इस महीने ही हमको लॉन्च होता हुआ दिख जाए। और ये जो फ़ोन है दोस्तों एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है अगर आप लोग चाहते हैं कॉम्पैक्ट फ़ोन जहां पे आपको ज़्यादा चमक धमक नहीं मिलेगी और आपको स्पेसिफिकेशन जो है काफ़ी ज़बरदस्त मिलने वाली है। तो ये जो है दोस्तों स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट को फीचर करता हुआ दिखता है, सिक्सटी फोर मेगापिक्सल्स का कैमरा, सिक्स जीबी रैम वगैरह काफ़ी अच्छे फीचर्स हैं। और ये फ़ोन अगर फोर्टी फाइव थाउजेंड की प्राइस के अराउंड लॉन्च हो जाता है India के अंदर तो काफ़ी अच्छा एक ऑप्शन बन जाता है उन लोगों के लिए जिनको चमक धमक पसंद नहीं है इतनी। तो अब बात कर लेते हैं iQOO की तरफ से आने वाले स्मार्टफोन की, जहां पर iQOO 8 और 8 प्रो है। एट लेजेंड है, आखिर लेजेंड्स के लिए लेजेंड ही आना चाहिए ना दोस्तों। तो ये जो फोन है दोस्तों हमको India के अंदर लॉन्च होते हुए दिख सकते हैं November के मंथ के अंदर। और मैं आपको बता दूं कि ये दोनों फोन दोस्तों काफी जबरदस्त स्पेक्स के साथ आ जाते हैं, जहां पे ट्रिपल एट हमको देखने को मिल जाता है iQOO 8 के अंदर, और iQOO 8 Pro जो है वहां पर हमको ट्रिपल एट प्लस देखने को मिल जाते हैं, क्वालकॉम स्नैपड्रैगन के चिपसेट्स हैं। और आपको बता दूं दोस्तों ये दोनों फोन जो है इनको बेस्ट डिस्प्ले अवार्ड मिला था, यानी कि ए प्लस ग्रेड दी गई थी इनके स्कूल टीचर की तरफ से डिस्प्ले के लिए। So very intelligent child. But आप लोग समझ सकते हैं कि इनकी जो प्राइस है वो भी एक रीजनेबल आपको मिलने वाली है। अराउंड 45,000 में आपको देखने को मिल सकता है iQOO 8, और 8 लेजेंड जो है वो आपको 55,000 के अराउंड लॉन्च होता हुआ दिख सकता है। बस देखने वाली बात ये होगी India के अंदर ये November के किस टाइम पर लॉन्च होते हैं। इन्फिनिक्स की तरफ से आने वाले हैं दोस्तों November के अंदर एक सीरीज आने वाली है। मैं आपको बता दूं, जैसा कि हम लोग जानते हैं इन्फिनिक्स जो है हर महीने एक स्मार्टफोन लेके आता है, या तो सीरीज लाता है या फिर एक नया स्मार्टफोन लेके आता है। तो इस बार हमको नोट 11 सीरीज जो है इन्फिनिक्स की तरफ से लॉन्च होती हुई दिख सकती है India के अंदर November मंथ के अंदर। ये जो स्मार्टफोन है दोस्तों बजट सेगमेंट में आने वाले हैं, हमको बजट सेगमेंट के प्रोसेसर देखने को मिल जाएंगे, कुछ इंप्रूवमेंट देखने को मिलेंगे पुराने वाले से। तो देखते हैं कब तक आता है और किस प्राइस के अंदर आता है, बजट के अंदर हमको देखने को मिलने वाले हैं। अब सब कंपनियां अपने अपने फोन रिलीज कर रही है, तो मोटा भाई पीछे क्यों रहेंगे। मोटोरोला की मैं बात कर रहा हूं, जहां पे मोटोरोला ला सकता है अपने एक नया स्मार्टफोन November के महीने के अंदर, जहां पर इसका नाम मोटोरोला जी फिफ्टी वन फाइव जी होने वाला है। ये जो फोन है दोस्तों हमको स्नैपड्रैगन 750G के साथ देखने को मिलने वाला है। ये काफी अच्छा फोन आपको एक बजट प्राइस में मिलेगा। इसकी जो प्राइस है आपको अराउंड 18,000 19,000 देखने को मिल सकती है। और अगर इस प्राइस के अंदर आ जाए या फिर 778G भी आ सकता है। फाइव जी फोन होने वाला है, काफी अच्छे चिपसेट आपको मिलने वाले हैं। तो देखते हैं कब तक लॉन्च करता है, लेकिन November मंथ के अंदर इसकी मोस्ट प्रोबेबिलिटीज देखी जा रही है दोस्तों। ओप्पो की बात करें तो ओप्पो लेके आ रहा है रेनो 7 सीरीज। जी आप लोग सही सुन रहे हैं, अभी तो 6 लॉन्च हुआ था, ज्यादा टाइम नहीं हुआ, लेकिन 7 सीरीज आ रही है, काफी जल्दी लेके आया इसको। ये जो सीरीज है दोस्तों हमको कुछ अलग देखने को मिल सकती है। यहां पर ओप्पो लाने वाला है एक नया मेंबर इस सीरीज के अंदर, जहां पर रेनो 7 ऐसी उसका नाम हो सकता है। और ये डायमेंसिटी 920 को फीचर एट वन नहीं, नाइन ट्वेंटी को फीचर करता हुआ दिख सकता है दोस्तों। और जो रेनो सेवन होगा वो डायमेंसिटी ट्वेल्व हंड्रेड को फीचर करता हुआ दिखेगा, जहां सिक्स प्रो कर रहा था वही चीज यहाँ सेवन के अंदर हमको मिलेगी। और जो रेनो सेवन प्रो होगा वहां स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट होगा। अब ये तीनों फोन जो है दोस्तों, इनकी प्राइसिंग की तो अभी कुछ एक्सपेक्टेशन नहीं लगा रहे हम, लेकिन ये जो फोन है हमको चाइना के अंदर लॉन्च होते हुए दिख सकते हैं November के महीने के अंदर, और शायद तक November एंड में India में लॉन्च हो जाए या फिर Global या फिर दिसंबर के अंदर तो हमको India में ही लॉन्च होते हुए दिख सकते हैं। तो अब बात कर लेते हैं एक स्वदेशी कंपनी की, जहां पे माइक्रोमैक्स है दोस्तों। और माइक्रोमैक्स लॉन्च कर सकता है November के महीने के अंदर कुछ Smartphones, एक से ज्यादा यहाँ Smartphones आ सकते हैं। और पिछले कुछ महीनों से बात चल भी रही है कि आने वाले हैं। अब देखते हैं कि इस महीने आता है या फिर और डिले करता है। दिवाली का शुभ अवसर है तो शायद तक माइक्रोमैक्स कुछ सोच रहा होगा कि एक स्मार्टफोन तो लॉन्च कर ही दें और काम को कंटिन्यू रखना चाहिए माइक्रोमैक्स को, और अपडेट्स वगैरह भी टाइम पे दे तो जरूर काफी अच्छा इंप्रूवमेंट हमको देखने को मिल सकता है। जियो कहां से पीछे हटेगा जब सारी स्मार्टफोन ब्रांड्स लॉन्च करी तो जियो भी अपना फोन लाने ही वाला था। November फोर को ये लॉन्च होता हुआ हमें दिखने वाला है, जहां पे इसकी सारी बातें सामने आ गई है। और मैं आपको बता दूं दोस्तों, इस फोन की जो प्राइस है वो सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज है, और अगर आप चाहें तो उसको दो हज़ार के प्राइस में ले सकते हैं। फिर बाकी किस्तें चुकाते रहिए, और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं अगर आप इसको लेना चाहते हैं तो। यहाँ पे इस हमको स्नैपड्रैगन टू वन फाइव चिपसेट देखने को मिल जाता है। एकदम एंट्री लेवल फोन है दोस्तों, जहाँ पे आपको ना तो फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है, रिमूवेबल बैटरी है, ना फास्ट चार्जिंग है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दूं कि आपको इसके अंदर टाइप सी भी नहीं मिलता। यहाँ पे आपको पुराने वाले चार्जिंग पोर्ट देखने को मिल जाते हैं। और आपको एक और चीज़ बता दूं दोस्तों, ये जो फोन है इतना रिकमेंडेड नहीं रहेगा, लेकिन अगर आप लोग चाहते हैं कि एंट्री लेवल फोन ले लें तो ठीक है, आप ले सकते हैं, बट और भी कॉम्पिटिटर्स बैठे हैं मार्केट के अंदर। अब बात कर लेते हैं दोस्तों वन प्लस की तरफ से आने वाले स्मार्टफोन की। वन प्लस नाइन आर टी जो है वो हमको India के अंदर लॉन्च होता हुआ दिखने वाला है। November के मंथ के अंदर ये लॉन्च हो सकता है। चाइना में इसकी लॉन्चिंग हो चुकी है, Global लॉन्च भी हो सकता है दोस्तों। मैं आपको बता दूं, ये जो फोन है स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट के साथ आ जाता है, काफी अच्छे स्पेक्स ये लेके आता है। और ये जो फोन है दोस्तों अराउंड थर्टी एट थाउजेंड आपको देखने को मिल सकता है India के अंदर, या थर्टी नाइन थाउजेंड भी जा सकता है। इसकी स्पेसिफिकेशंस भाई नाइन आर जैसी है, आपको स्पेसिफिकेशंस तो पता ही है, तो बार बार क्या ही बताना। तो ये जो फोन है India के अंदर लॉन्च हो सकता है, और अगर इससे कम प्राइस में लॉन्च हुआ, रीजनेबल प्राइस में, तो काफी अच्छा ऑप्शन ये बन सकता है। अब दोस्तों जाते जाते एक और स्मार्टफोन के बारे में बता दूं जो हमको India के अंदर लॉन्च होता हुआ दिखने वाला है November के महीने के अंदर, जिसकी तो लॉन्च डेट भी आ चुकी है। ये आता है लावा की तरफ से। जी हाँ, आप लोग सही सुन रहे हैं, वही लावा जो कुछ समय से ठंडा पड़ा हुआ था, लेकिन इसका एक नया फोन आने वाला है, लावा अग्नि फाइव जी। ये जो फोन है हमको डायमेंसिटी आठ सौ दस के साथ देखने को मिलने वाला है, और ये फोन दोस्तों हमको लॉन्च होता हुआ दिखने वाला है नाइन्थ ऑफ November को। तो देखते हैं लावा की अग्नि कहां तक फैलती है और कहां तक इसकी गर्मी पहुंचती है। तो एक्सपेक्टेशन इसकी अराउंड नाइनटीन थाउजेंड, एटीन थाउजेंड प्राइस होनी चाहिए। तो काफी अलग लेवल का फोन ये निकाल सकता है अगर लावा अच्छा काम करता है तो। और अपडेट्स वगैरह भी देने जरूरी होते हैं इंडियन ब्रांड्स के लिए, समझने वाली बात है, बाद में डिसकंटिन्यू करना अच्छी बात नहीं होगी, कस्टमर सेटिस्फैक्शन काफी जरूरी होता है।
तो जाते जाते आप लोगों को बता दूं कि वीडियो पसंद आई तो कमेंट कीजिए और साथ साथ लाइक कीजिए दोस्तों। क्या अच्छा लगा, कौन सा फोन आप सोच रहे हैं कि सबसे जबरदस्त होने वाला है, किसकी प्राइस कम आने वाली है, वो सब आप हमें कमेंट करके बताइए। हम भी आपकी कमेंट डेली पढ़ते हैं। और आपको बता दूं दोस्तों कि आपको अगर चैनल के ऊपर नए हैं आप लोग, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, हमारे साथ जुड़ जाइए लाल वाला बटन दबा के और उसके बाद बेल आइकन दबा के ऑल पे सेट कर लीजिए। हम आपसे कल फिर मिलेंगे, लेकिन दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। बाय।